अगर हम यहाँ आए हैं तो कोई रीजन होगा, क्यों हम आए हैं, तो यही रीजन समझना चाहते हैं पहले आप से गुरजी, हम यहाँ क्यों आए हैं, what is the secret behind our existence? बहुत महत्यपूर सवाल आपने उठाया है, सबसे पहले में यही कहना चाहूंगा, कि जीवन का जो रहस्य है, वो एक मिष्ट्री है, एक पहली जैसा नहीं है, पजल जैसा नहीं है, यदि कोई पहली होती, तो हम बुद्धी के द्वारा, चिंतनमनन के द्वारा, पढ़ लि बात करके, समबात करके उसको हल कर सकते, हम मिल जूलकर उसका कोई शलूसन निकाल सकते, मिष्ट्री का सलूशन नहीं होता, मिष्ट्री को जीया जाता है, तो जीवन एक रहस्याई घटना है, हम उसको जी सकते हैं, लेकिन समझ नहीं सकते, और जब भी कोई व्यक्ति जाही लिखाई के द्वारा सास्त्रों, किताबों, इत्यादी को पढ़कर, आज कल गूगल और इंटरनेट पर खोच कर, जीवन के रहाष्य को समझना चाहेता है, तो उसने पहली स्टेप ही गलत उठाली, उसको एंजवाय करें, हम उसको जीएं, जीवन ऐसी चीज है, उसको हम समझ कर एक गणित का फार्मूला बना कर, फिजिक्स या कैमिस्ट्री की तरह उसको हम एक्सप्लें नहीं कर सकते, उसके पीछे कोई लाजिक्स नहीं है, जिसको हम खोल लें, ओश्यो की एक किताब का प् रिजी में, दा ओपन सीक्रेट, खोला हुआ रहस, कुछ बंद नहीं है, जिसे हमें खोलना है, बुद्धी काट-छाट करती है, बुद्धी का काम है विश्लेशन, एनलिसिस, तो अगर कोई चीज बंद होती हम उसको तोड़ लेते, खोल लेते, टुकले-टुकले कर देते और समझ लेते, नहीं, जीवन की अगर हमने एनलिसिस की, तो जीवन विदा हो जाता है, जीवन बसता ही नहीं, वो तो सिंथेसिस में, संपूर्था से जीने में, living in totality, उसमें पकड़ में आता है, तो हमारे शब्द, विचार, intellectual knowledge काम नहीं आती, क्योंकि intellect का काम है एनलिसि और जीवन की अनलिसिस नहीं हो सकती, हम जब भी तोड़ फोड़ करेंगे, उसका पोस्ट मार्टम हो जाएगा, मुर्दा चीजें हाथ में आएंगी, वो जो रहष्च में जीवन था, वो गायो हो जाएगा, तो सबसे पहले तिया है समझ लें, फिर आपके दूसरे सवाल क उत्तर देता हूं कि इस जीवन का लक्ष क्या है, हम इस दुनिया में क्यों आए हैं, बहुत लोग पूछते हैं कि क्या यह साईयों कि खे या किसी खास कारण से हम आए हैं, हमारा जो गंभीर मन है, हमारी जो सिरियस इंटलेक्ट है, वो हमेशा चीजियों को लीनियर, एक स सोचा जाता था, सीधी रेखा, स्टेट लाइन, हमारा लाजिक वैसे ही चलता है, और जीवन ऐसा नहीं है, जीवन है कुछ-कुछ नान यूकलीडियन जामेट्री जैसा, सारी चीजन सर्कूलर हैं, वर्तुलाकार हैं, जहां से सुरुवात होती हैं, वहीं पर समाप्त हो ज गई, नदी फिर सागर में आके मिल गई, पानी फिर ओडने लगा, फिर बादल बनने लगा, ऐसा करोणों करोणों साहल से हो रहा है, सर्कूलर, प्रत्वी घूम रही है गोल, चांद घूम रहा है गोल, तारे घूम रहे हैं, सूरज घूम रहा है, गलक्सी घूम रही है, स circular कहानी है, यदि हम circle में लक्षिक हो जाएंगे, target कहीं नहीं मिलेगा, घुमफिर के सब चीज़ें वहीं आ जाती हैं, जहां से वो सुरू हुई थी, तो सबसे पहले तो यह है, बात को गौर से पकड़ियेगा, things are not in a straight line, but circular, उस ढंग से हम देखेंगे, यह पूरा अस्तित्त सर्कुलर है, वेज्ञाने को ने हिसाब लगाया है, कि करीब 14 trillion years पहले, बिग बैंग हुआ, स्रष्टी का निर्मान हुआ, एक्सपेंशन होता जा रहा है, निश्चित रूप से उसका दिव स्रफेज यह होगा, एक्सपेंशन की जगा, स्रिंकेश सुरू हो जाएगा, सब कुछ शिकोड़ना सुरू हो जाएगा, और फिर सब शूनने में समा जाएगा, यह दिन और रात जैसा, स्रष्टी और प्रलै का खेल, गोल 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 गूंता रहेगा, ऐसा अनन्तवार हो चुका है, और अनन्तवार होता रहेगा, तो सब कुछ वर्तुलाकार है, इसका कोई लक्ष, जैसा हम सोचते हैं वैसा नहीं हो सकता, क्योंकि हम गंभीर डंग से सोचते हैं, जीवन नन सिरियस प्ले, एक गैर गंभीर खेल है, इसलिए हिंदु धर्म में हम जीवन को लीला कहते हैं, भगवान राम के जीवन को हम र है, फिर वही चीज़े होंगी, फिर वही चीज़े होंगी, फिर वही चीज़े होंगी, गोल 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 गोल, अब सवाल उठता है कि क्या हम किसी विसे शैयोक से यहां आ गए, या किसी विसे इस कारण से आए हैं, बहुत मुश्किल इस जवाब का, इसका जवाब देन क्योंकि सर्किल में सब चीजें होतो रही हैं किसी खास कारण से कोइंसीडेंटल नहीं है आप एक रेगिस्तान में जा रहे हैं और वहां पर आपको एक रिष्ट वाच पड़ी हुई मिल जाए घड़ी या एक मोबाइल मिल जाए तो क्या आप कहेंगे कि यह कोइंसीडेंटल अपने आप यहां रेट थी बहुत कुछ मिट्टी के करणा गए होंगे और कभी पानी की बूंद गर गई होंगी और उनसे मिल के यह मोबाइल बन गया इरिष्ट वाच बन गयी कोइंसीडेंट संयोग की बात है नहीं ऐसा आप नहीं कह सकते इतनी complicated mechanism मोबाइल है इसके पी की पीछे कुछ कारण कोई खास उद्देश्य होगा यह मोबाइल यूहीं नहीं है तो जब छोटे से मोबाइल को या घड़ी को या fountain pen को हम नहीं मान सकते कि अपने आप बन गया तो यह करोणों प्रकार की वनस्पतियां पेड़ पौदे फलफूल अर्वों प्रकार के प् कभी पेड़ा हुआ है और आज है और ना कभी होगा गया यह सथी कोईशीडंस ये सन्योग नहीं हो सकता जरूर हमारे पीछे कुछ विसेज कारण है तो हम इस दुनिया में आएं थे एक बात तो पक्की है एक दिन हम नहीं थे और यहीं भी पक्का है कि एक दिन हम नहीं ह हो जाएंगे जैसे हम हैं अभी ऐसे तो हम नहीं हो जाएंगे तो फिर पीछे क्या मकसद हो सकता है वह मकसद ऐसा है कि हम एक evolutionary process में हैं हमारी चितना का विकास हो रहा है जीवन के अनभवों से हम पक रहे हैं we are becoming more and more mature by living निश्चित रूप से यह maturity धीरे धीरे अपने climax पर पहुंचते जा रही है और climax पर हम वहीं पहुंच जाएंगे जहां से शुरू आथ होई थी अब यहां पर थोड़ा non-serious बात आ जाती है हम मंत में वहीं पहुंच जाएंगे जहां से हमारा starting point था तो पीछे एक निश्चित रूप से कारी कारण है यह इसाई योग एक नहीं है एक evolutionary process चल रही है चार्ल्स डार्विन ने तो शरीर का विकासवाद का सिध्धान्त खोजा महावीर ने बुद्ध ने ओशो ने इन लोगों ने चेतना के विकास का सिध्धान्त खोजा लेकिन उसमें एक फर्क है महावीर ने दो शब्दों का प्रियोक किया है एक मोक्ष और एक निगोद हाँ हमारी आत्मा निगोद से आई है शायद जैन शब्दा वाली में ही यह शब्द आता है और किनी धर्मों में यह शब्द नहीं आता इसलिए समझना जो मूल उदगम है जहां से चेतना आई जगत में उसका नाम है निगोद और जहां वह जा रही है उसका नाम है मोक्ष निर्वान कैवल जो भी हम नाम दें तो हम करमशय विक्सित होते जा रहे हैं अंतता है हम मोक्ष की अवस्था में परमोक्षी की अवस् लिनियर थिंकिंग अब महावीर एक बहुत विशेश बात कहते हैं जो हमारी सूजबूच से परे हो जाती है वे कहते हैं निगोद और मोक्ष एक ही अवस्था का नाम है एक ही अवस्था का नाम है ऐसा समझें कि साइंस की भासा में ब्लैक होल में सब कुछ समा जा रहा है गा हाइट होल जहां से चीजें निकल रही हैं creation हो रहा है तो एक तरफ से destruction हो जा रहा है चीजें अपनी resting phase में चली जा रही है अद्रश और विदा हो जा रही है और दूसरी तरफ से फिर प्रगट हो जा रही है तो हिंदु धर्म में जिसको संभूत ब्रह्म और असंभूत ब् प्रमात्मा और अप्रगट प्रमात्मा ऐसा समझें हम सब उस अप्रगट प्रमात्मा से आए फिर हमारा यह है प्रगट रूप हो गया इसके पीछे निश्चित रूप से एक उद्देश है एक लक्ष है हम धीरे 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 विक्सित हो कर उस अप्रगट को उस छुपे ह हुए को जान लें फिर हम उसमें लीन हो जाएंगे ब्रह्म में हम विदा हो जाएंगे व्यक्ति की भाति समश्टी की भाति हम हो जाएंगे निश्चित रूप से बून्द सागर हो जाएगी जैसा कि ओष्वयों ने स्वयम अपना नाम करण किया अब वो सरीता नहीं रहे उनिवर्सलिटी में समा गए, ऐसा समझो ब्लैक होल में चले गए, लेकिन इसका दूसरा पक्षिय भी होगा, फिर सागर से बादल उड़ेंगे, फिर ज़रने बनेंगे, फिर नदियां बनेंगी, निश्चितरूप से इसमें उस नाम का व्यक्ति नहीं होगा, तो अगर आप उद्दिश और लक्ष की दृष्टी से समझना चाहेते हैं, तो हमको कहना होगा, कि हम अपने मूल सरोत को जानने के लिए, अपने ओरिजनल फेस को पहचानने के लिए यहां आए हैं, हम उसको भूल गए हैं, फिर से याद करना हैं, तो इसमें आपको एक नान सीरियस पले खेल चुपा हुआ है, हम पहले भी शुद्ध बुद्ध परमात्मा थे, फिर हम भूल गए, बिसमरण हो गया, यह खेल काई खिस्सा है, अब हमको फिर से यादा जाएगी, फिर हम परमानन दित हो जाएंगे, ऐसा ही यह खेल सदा सदा से चल रहा है, तो जाएगी, तो जाएगी, तो जाएगी, जाएगी वक्तू एब लुद्ध खिर हमानन दित है। यह झा स्वेट कहा है।